Welcome dear students, Engineering tech family के अंदर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं किस तरीके से आप अपने क्वेश्चन है उनको चैलेंज कर सकते हो। तो काफ़ी स्टूडेंट्स को किसी क्वेश्चन में अगर प्रॉब्लम लग रही है, किसी क्वेश्चन को किसी क्वेश्चन में ये लग रहा है कि ये क्वेश्चन सही नहीं है, तो उसके लिए वो ऑब्जेक्शन उठा सकते हैं और उसके लिए उनको एक्स्ट्रा मार्क्स भी मिलेंगे। तो किस तरीके से आप उसे ऑब्जेक्शन कर सकते हो, तो मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। आप मेरी वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना और साथ में अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको इस तरीके की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहे। और साथ में लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आपके किसी तरीके के और भी अगर डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। आने वाली वीडियोज़ के अंदर उन डाउट्स को हम जरूर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना होगा, JEE main dot nic dot in पे आपको जैसे विजिट करेंगे तो वहाँ पे आप नीचे जैसे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको यहाँ पे पूरा ऑप्शन दिया हुआ है challenge answer key and display question paper and response. अगर आपने अभी तक अपना क्वेश्चन पेपर है या फिर अपने जो रिस्पॉन्स आपने जो क्लिक किए हैं वो अभी तक नहीं देखा है तो वो यहाँ से आप देख सकते हो। तो एक बात और बताऊंगा मैं आपको, जैसे आप अपना ये पहले अगर आप किसी क्वेश्चन के लिए चैलेंज करना चाह रहे हो तो प्लीज़ अपना जो क्वेश्चन पेपर है या फिर जो रिस्पॉन्स है उसे एक बार डाउनलोड कर ले, पीडीएफ उसके आपको वहाँ से आप प्रिंट कर सकते हो। और उसके अंदर आपको एक तो क्वेश्चन जैसे लिखा होगा, जैसे क्वेश्चन आपका यहाँ पे लिखा हुआ है तो उसके सामने यहाँ पे क्वेश्चन की क्वेश्चन की आईडी लिखी होगी और जो आपके ऑप्शन होते हैं ऑप्शन वन टू थ्री फोर जैसे होते हैं उनके उनकी भी आईडी यहाँ पे आपको सामने दी होगी। तो सारी आईडी आपको यहाँ पे लिखनी होगी, आपको ध्यान में रखनी होगी। क्यों? क्योंकि अगर आप किसी क्वेश्चन के लिए ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं या फिर किसी ऑप्शन के लिए अगर आप ऑब्जेक्शन उठा रहे हो आंसर के लिए, तो आप उसके लिए वो आईडी आपको वो ज़रूरी होगी और वो आईडी वहाँ पे आपको एंटर करनी होगी। तो वो मैं आपको दिखा दूंगा किस तरीके से आपको वो एंटर करनी होगी, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना होगा, जैसे आप चैलेंज आंसर की पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आपको नया ऑप्शन खुलने को आ जाएगा और यहाँ से आपको क्या करना होगा, आपको लॉगिन करना होगा। तो आप दो तरीके से लॉगिन कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के थ्रू और एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर हम पासवर्ड के थ्रू अगर लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड दोनों एंटर करने होंगे और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन जो ये दिया हुआ है वो लॉगिन करना होगा। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ से आप फॉरगेट भी कर सकते हो। तो इसके साथ मैं अभी आपको दिखा देता हूँ इसके बाद क्या आपके सामने आने वाला है। इस स्क्रीन पे मैंने एक स्टूडेंट से एप्लीकेशन नंबर और उसका पासवर्ड लिया हुआ है और उसकी जो मैंने आगे, आगे का प्रोसेस आपको दिखा रहा हूँ। खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, तो अभी भी आप कंफर्मेशन जो पेज है आपने जो फॉर्म फिल किया है वो डाउनलोड कर सकते हो। आप अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हो और अपना अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके रखिए, अपने पास प्रिंट करके रखिए, क्योंकि बाद में उसकी जरूरत पड़ती है। मैं आपको पहले ही वॉर्न कर देता हूँ इस चीज़ के लिए, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन पेपर टू, मतलब जिस स्टूडेंट्स का मैंने रोल नंबर या फिर जिसका पासवर्ड मेरे को मिला है उसका पेपर टू का पेपर था सिर्फ। अगर आपका पेपर वन है तो यहाँ पे आपको पेपर वन का लिखा होगा और जिन स्टूडेंट्स का अगर पेपर वन और पेपर टू दोनों है तो दोनों आपको यहाँ पे <clears throat> सॉरी दोनों दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आपको व्यू क्वेश्चन पेपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको अपना जो पेपर है वो क्वेश्चन पेपर है वो पूरा दिख जाएगा। अब ये देखिए लास्ट में यहाँ पे दिया हुआ है चैलेंज आंसर की। अगर आप किसी क्वेश्चन के लिए चैलेंज करना चाहते हो आंसर की के लिए तो यहाँ से आप चैलेंज करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपको ऑप्शन खुल के आ जाएगा भी आप किस क्वेश्चन के लिए ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं और उस ऑब्जेक्शन की जो क्वेश्चन है उसकी आईडी क्या है, तो वो आईडी आपको वहाँ पे लिखनी होगी और इसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे वन थाउजेंड रुपीज़। तो पर क्वेश्चन के लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज़ है वो पे करने पड़ेंगे, मतलब पर क्वेश्चन के लिए। अगर आप दो क्वेश्चन के लिए ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं तो आपको टू थाउजेंड रुपीज़ है वो पे करने पड़ेंगे। इसी के साथ इन्होंने पूरा प्रोसेस समझाया हुआ है। जैसे मैं आपको इन्होंने की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको पूरा प्रोसेस समझाया हुआ है किस तरीके से आपको पूरा स्टेप है वो फॉलो करना है। मतलब इनकी वेबसाइट पे जाना है, फिर आपको क्लिक करना है चैलेंज आंसर की पे। जैसे आप चैलेंज आंसर की पे करते हैं फिर आपको लॉगिन करना होगा, फिर इस तरीके के आपके पास पेज खुल के आएगा। तो यहाँ से आप अपना क्वेश्चन पेपर है वो देख सकते हो और यहाँ से आप अपना चैलेंजिंग कर सकते हो। तो थैंक यू, आई होप आप सभी को सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो। इसी तरीके की और इन्फॉर्मेशन अगर आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि ताकि आपको इस तरीके की लेट इन्फॉर्मेशन भी मिलते रहे। प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपके इस तरीके और भी अगर डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। आने वाली वीडियोज़ के अंदर मुझसे जरूर डिस्कस करने वाले हैं। Thank you and keep learning and keep watching my channel.